Welcome to the Vision Group Vision Group में आपको स्वाग आते आई ये आप शुरू करते हमारी Investing Journey आई ये जानते हैं कैसे हम अपनी ID Screener की वेबसाइट पर आसानी से बना सकते हैं So let's start पहले आपका आपका वेब ब्राउजर उपन करना है उसके बाद आपको सर्च बार पर Screener टाइप करना है and Search Option पर क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको First साइट पर क्लिक करना है और आप Screener की Official वेबसाइट पर एंटर हो जाएंगे Right साइट में आपको Two options मिलेंगे First मिलेगा आपको Login and Second मिलेगा Get Free Account यदि आपकी ID Screener की वेबसाइट पर पहले से ही एक्जिस्ट रहे तो Simply आपको Login पर क्लिक करके आपकी Email and Password एंटर करना है और अगर नहीं है तो Simply आपको Get Free Account पर क्लिक करके आपकी कुछ डिटेल स्फिर करके आप भी फ्री में इस वेबसाइट पर अपने ID बना सकते हैं जैसे ही आप ID Login करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आप इस वेबसाइट पर किसी भी कमपनी जो की Stock Market में Register है आप उसे Search कर सकते हैं Search करने के लिए Simply आपको Right Side पर Search for a Company के Bracket पर क्लिक करना है और जिस भी कमपनी के बारे में Search करना चाते हैं Search कर सकते हैं अगर आप MRF कमपनी के बारे में Information चाते हैं तो MRF टाइप कीजिए जैसे ही आप Search करेंगे Search पर नीचे MRF आ जाएगा Simply आपको MRF पर क्लिक करना है और आप Next Page पर पहुच जाएगे जहाँ पर आपको कुछ इस तरह का Interface देखने को मिलेगा जहाँ पर आप कमपनी के Stock Performance Competitors, Products और भी बहुत कुछ आसानी से आप Access कर सकते हैं जैसे आप Topper इडिफरेंट टाइप्स के Options देख सकते हैं जैसे फर्स पर आप MRF कमपनी के Website MRFTires.com पर क्लिक करेंगे तो आप कमपनी के Official Website पर पहुच जाएंगे जो की इस प्रकार है आप Chart पर क्लिक करेंगे तो आप यह पता लगा सकते हैं कि कमपनी के Stock की Performance हर साल कैसी रही Then आप Analysis पर क्लिक करेंगे तो आप Company के Pros मतलब Positive Side और Cons Negative Side का पता लगा सकते हैं अगर आप Pears पर क्लिक करेंगे तो आप MRF कमपनी के Competitors कौन है यह पता लगा सकते हैं अगर आप Quartres पर क्लिक करेंगे तो आप Company द्वारा हर तीन महिने में Company के Quarterly Results देख सकते हैं जिससे हम Company की Quarterly Growth का पता लगा सकते हैं देन आप P&L पर क्लिक करेंगे तो कमपनी द्वारा हर साल की Early Performance में Company की द्वारा की गई Sales Net Profit जैसी Information आप पता कर सकते हैं देन आप Balance Sheet जिसमें 3 पार्ट से Share Capital Shareholder द्वारा लगाया गया पैसा Assets जो आपको Income Generate करके देता है Liabilities जो आपके Expenses बढ़ाता है इसे हम डिटेल में आगे समझेंगे Then Cash Flow Ratio Then Investor Then Document जिसमें हर साल कमपनी अपनी Financial Report प्रेजेंट करती है यह Financial Report क्या होती है यह Topic हम आगे कवर करेंगे जिसमें आप कमपनी की द्वारा की गई Announcements Annual Reports और Ratings आसानी से देख सकते हैं Screener की Website हमारी दोनों Analysis करने में बहुत मदद करेगी तो आप भी अपनी ID जल्द से ही Screener की Website पर बनाईए और दोनों Analysis को Easily कीजिए चलिए शुरू करते हैं हमारी Investing Journey with Part A Quantitative Analysis First Quantitative Analysis इनवेस्टर को यह बताता है कि Company कितनी Financially Strong है याद रखिए Bank भी उसी वेक्ति को आसानी से लोन देती है जिस वेक्ति का Account Maintain हो और उस वेक्ति के Account में हमेशा Minimum 10,000 से ज़ादा Amount रहता हो तो हमें भी उसी Company में Invest करना है जिस Company की Financial Condition Strong हो तो आईए जानते हैं कैसे एक Investor किसे भी Company की Financial Strength या Financial Condition आसानी से पता लगा सकता है जैसे यह हमने पहले भी कहा है कि एक Successful Investor बनने के लिए आपको Albert Einstein जैसा IQ नहीं चाहिए ना इस वामेवेक अनंद जैसी Memory बहुत चाहिए तो सिर्फ कुछ समय वो भी अपने सीखने पर किसे भी Company की Financial Condition जानेने के लिए हमें कुछ Ratio को Calculate करना होता है तो हमारा पहला Ratio है PE Ratio इसे हम Price to Earning Ratio भी कहते हैं यह Ratio हमें यह बताता है कि किसी भी Company का Share कितना गुना महगा है आज इसका Formula है PE Ratio equals to Current Share Price upon में Earning Per Share इस Ratio को निकालने से पहले आपको Earning Per Share पता होना चाहिए Earning Per Share को निकालने के दो तरीके होते हैं पहला होता है Easy Method and Second One है Tricky Method आई अब हम समझते हैं EPS को Tricky Method से Earning Per Share केलकुलेट करने का Formula होता है Profit After Tax या Net Profit Upon में Total Number of Outstanding Share इसे कलकुलेट करने के लिए हमें किसी भी कमपनी का Name टाइप करना है और आपको उस कमपनी के Document Section पर चले जाना है जैसे हम MRF के Share को कलकुलेट कर रहे हैं तो हम MRF के Document Section में जाएंगे तो आपको Annual Report पर क्लिक करना है तो आप कमपनी की Financial Report पर पहुच जाएंगे तो Firstly आपको Company के Consolidated Profit and Loss Account में जाना है Consolidated का मतलब है कि कोई भी कमपनी का Overall Business जो की India और Out of India में है And Standalone का मतलब है Company का Only India में Business तो आपको Consolidated Profit and Loss में जाना है और आपको वहाँ पर Profit for the Year या Profit After Tax या Total Net Income को Formula में Put करना है तो MRF की Total Net Profit है 142257 0000 and 0 और आप Upside जाएंगे तो आपको Shareholding Pattern पर जाना है आप उपर जाते जाए जाते जाए और Shareholding Pattern को Find कीजिए हो सकता है आपको Starting में Problem आए पर आप Again and Again Calculate करेंगे ratios को तो आप भी आसानी से इन्हे Find कर सकते हैं तो हम आचुके हैं Shareholding Pattern पर जिस भी Year का P calculate कर रहे हैं उस Year का हम Shareholding या Number of Share held देखेंगे वो भी Total तो हमें Shareholding Pattern में Grand Total A Plus B Plus C पर जाना है और Total Share को Formula में Put कर देना है तो Total Share से 424114 तो अब हमें इन Digits को EPS के Formula में Put करना है जो कि हमारा Formula था Profit After Tax अपान में Total Number of Outstanding Share तो हमारा Total Net Profit था 142257000 0000 और हमारे Total Shares थे 4241143 और अगर हम इन दोनों को डिवाइट करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा EPS आया है 3354.21 तो आई अब हम इसे केलकुलेट करते हैं PE Ratio का हमारा Formula है PE Ratio इक्वल्स तो Current Price upon में Earning Per Share तो हमारे MRF Share का Current Price है 75278 एंड EPS है 3354.21 इसे हम डिवाइट करते हैं तो हमारा PE Ratio होता है 22.44 तो जैसा कि हमने PE Ratio केलकुलेट किया तो MRF का Share आज 22 टाइम्स महंगा है हम हमारी Last की वीडियो में समझेंगे कि कितने PE Ratio पर हमें कोई भी Share को खरीदना चाहिए थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो वीडियो में इन आर नेक्स वीडियो